आवारा पालतू जानवर बेलगाम होकर सड़कों पर बैठे रहते हैं। ग्रामीणों की फसलें चटकर जाते हैं तो वहीं सब्जी किराना व्यवसायियों की दुकानों पर भी हमला कर नुकसान पहुंचाते हैं। आए दिन होने वाली परेशानी से अवगत कराने के बाद भी जब बात नहीं बनी तो ग्रामीणों ने पंचायत भवन परिसर में इन जानवरों को बंद कर अपना गुस्सा निकाला। जी हाँ, ये पूरा मामला अनूपपुर जिले के पुष्पराजगढ़ तहसील मुख्यालय की ग्राम पंचायत किरगी का है। जिला कलेक्टर सोनिया मीणा ने 2 अगस्त को जिले के सभी जनपद सीईओ को आदेशित किया था कि ग्राम पंचायतों द्वारा मुनियादी कर आवारा पशुओं को सड़कों पर छोड़ने वाले लोगों पर कार्यवाही की जाएगी, जो महज दिखावा बना रहा। आज भी जानवर बेलगाम सभी जगह आसानी से दिखाई दे रहे हैं, तभी तो किरगी पंचायत के ग्रामीणों को ये कदम उठाना पड़ा। अब सवाल उठता है कि जब मुख्यालय की ग्राम पंचायत का ये हाल है, तब अन्य जगह हालात कैसे होंगे। शायद यही वजह रही कि ग्राम पंचायत हाय हाय के नारेबाजी करते हुए ग्रामीणों ने पंचायत भवन को ही सांकेतिक गौशाला बना डाला।
रहते हैं।
परेशानी यही भैया हम खेती करते हैं दिन रात बराबर करके एक दो दिन में जाके सब फ़सल नुकसान कर देते हैं। हम ये बताइए कहाँ से पाएँगे भाई? उतना तो हमारे पास धंधा पानी भी नहीं है कि हम खा पी सके। सब खेती के विषय से ही सब जी रहे हैं परिवार पूरा।
जैसे आप लोगों ने आज ग्राम पंचायत के अंदर गायों को किया है तो यहाँ पर भी तो पौधे जो लगे हैं उसको गाय खा रही हैं।
जी। तो भाई ये सब सूचित किया जाए जो मवेशी वाले हैं अपना बाँध के रखे रखे हैं तो। हम भी तो रखे हैं मवेशी तो अपना बाँध के चरवा ही देते हैं उनका पैसा दाम सब कुछ।
समस्या यह है भैया कि यहाँ जो कानी हाउस था वो सरपंच सेक्रेटरी दे दिए हैं किराए से और हम सभी ग्रामवासी बहुत परेशान हैं इससे। और रोड का ये रोड में बैठते हैं गाय पूरे, उससे दुर्घटना का कारण बना रहता है और ये सारे गाय जाके फ़सल खाते हैं। आज किसान क्या है कि वैसे कोरोना से पीड़ित है और ये आवारा पशुओं से तो और ज़्यादा पीड़ित हो गया है अपने यहाँ।
आपको पता है जिला कलेक्टर ने आदेश दे रखा है कि जो भी पशु रोड पर बैठे मिलेंगे उस ग्राम पंचायत को संबंधित अधिकारियों पर कार्रवाई की जाएगी।
पता है भैया हम लोग कई बार पता है सर, कई बार भी हम लोग इनको बोले हैं सरपंच सेक्रेटरी कि हमारा कानी हाउस खाली कराओ, पर इन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया। और हम इन गायों को अगर घर में बांधते हैं, खेत में पा जाते हैं तो जो इनके मालिक हैं वो हमसे लड़ाई करते हैं।
TIME8 MADHYAPRADESH के लिए अनुपपुर से धनपत पाल की रिपोर्ट।